नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का इंडेन स्टडी के इंडी यूटूब चैनल पर चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में उत्तर प्रदेश की समन ग्यान का ऑनलाइन टेस्ट लिया गया है जिसमें काफी most important questions को cover किया गया है जो कि आपका lesson number 5 है जो कि आपके आने वाले exams UP plus constable के लिए बहुत ही जादा important है और दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं वीडियो के last में आप से questions पूछता हूँ और उसका answer आपको comment box में बताना होता है तो आज मैं फिर आपसे questions पूछूँगा और answer आपको comment box में बताना होगा इसलिए वीडियो को अंतलग देखिएगा दोस्तों मैं अनेकेडियी पर ही पढ़ाता हूँ तो अनेकेडियी पर मुझे follow करने के लिए description और दिये गया link से आपको कोर्स का link provide करवा दूँगा तो आप एक बर जरूट से चेक कर लिजिएगा चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं पहला को सन कर्मा किस छेत्र का लोग नरत है यह हमको बताना है पहला कोस्तन आपके सामने यह रहा सोन बद्र महुबा मत्रा या खीरी कर्मा के बारे में हम बात कर रहे हैं लोग नरत जो है वो आपके एक्जाम में बहुत जादा पूची जाते हैं तो कर्मा जो आपका लोग नरत है यह आपका सोन बद्र का लोक नरत है कहां का दोस्तो सोन बद्र का यानि कि इस कोस्टन का पहला उप्संस जो हो विल्कुल करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट कोस्टन आपके सामने ये रहा निमलेकित मैंसे सुमेलित नहीं है कौन सा ये हमको बताना है ये भी आपके लोग गीत है ठीक है कौन सा लोग गीत किस छेतर से सुमेलित नहीं है आला महोबा बिरहा कन्नोज रसिया बरसाना कजरी मिरजापुर तो सही उत्तर आपको 13 के निम्ले के तमेंसे सबसे प्राचीन वागयंत्र कौन सा ही हमको बताना है सितार तबला सरोध या वीणा कौन सा सबसे प्राचीन वागयंत्र है सितार है तबला है सरोध है या वीणा है तो अगर हम सबसे प्राचीन वागयंत्र की बात करें तो वह आपका वीणा वीणा व तो सबसे प्राचीन जो आपका बागी अंतर वो आपका विला ही है नेक्स्ट है आपका कि निम्लिकित में से कौन सुमेलित कीजिए सूची एक को सूची दो से मिलाना है फिर नीचे दियेगा चार उत्तर में से हमको एक आंसर बताना है उस्ताद विसायत खां फिदा हुसेन नारसी सितारा देवी या जतिन बताचार इनका जो संबंद है वो निरत की किस सहली सी है यह हमको बताना है सरोध कत्तक हिंदी रंगमंच या सितार देख लीजिए आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा इसमें आपको दोड़ा टाइम दूगा मैं ज़्यार सहाधा ताम नहीं दूँगा जाल लगवग आपका पांस से दस सैकंड का टाइंग इस से जादा नहीं तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका यानि कि विसायत खाँ जो है वो आपके सितार से संब्दित है फिदा हुसेन नारसी जो है वो आपका हिंदी रंगवन से संब्दित है सितारा देवी जो है वो आपकी कथक से संब्दित है और जतिन वट्टाचार आपके सतूर से संब्दित है नेक्स्ट कोसन आपके सामने ये रहा कि तांसेन का मगवरा कहां है ये हमको बताना है आगरा में गवालियर में जहांसी में या जैपुर में हम बात करना है तांसेन के मगवरे की तो तांसेन का जो आपका मगवरा हिस्तित है दोस्तो ये आपका गवालियर में हिस्तित है कहां हम बताना हैं जनवरी में फरवरी में मार्च में या अप्रेल में हम बात कर रहे हैं ताज महसब की तो ताज महसब जो है यह आपका फर्वरी में बनाया जाता है कब दोस्तो फर्वरी में जब examiner को थोड़ा हाट कोस्टन पेपर बनाना होता है तो इस तरीके कोस्टन जो है अपने exam कोस्टन पेपर में include करता है examiner next question आपके सामने यह रहा कि उत्तर प्रदेश का प्रमुक लोग गीत कौन सा यह हमको बता रहा है धमार बिरहा टपा या कवाली उत्तर प्रदेश का प्रमुक लोग गीत तो अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश के प्रमुक लोग गीत की तो वह आपका बिरहा यानि के इस questions का दूसरा options जो होगा विल्कुल correct हो जाएगा next question आपके सामने ये रहा कि कौन सा लोक निरत ब्रज छेतर का है ये हमको बताना है छोलिया निरत, नडवरी निरत, चरकुला निरत या जोगनी निरत हम बात कर रहे हैं लोक निरत ऐसा जो ब्रज छेतर का हो तो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा दोस्तो आपका चरकुला निरत यानि के इस questions का तीशरा options जो होगा विल्कुल correct हो जाएगा नेक्स्ट ये आपका कि सेद सलार मेला कहां लगता है ये हमको बताना है बहराईच में, फतेपुर सीकरी में, वारा बंकी में, गौन्डा में तो जल्दी से बताईए कि सेद सलार जो आपका मेला है वो कहां लगता है तो स्यद सलार जो आपका मिला है यह आपका बहराईच में लगता है यानि कि इस कोस्टन्स का पहला आपसंस जो होगा विल्कुल करेक्ट हो जाएगा स्यद सलार मिला आपका बहराईच में लगता है नेक्स्ट यह आपका निमलिकित मैंसे कौन सुमेलित नहीं है कौन सा आपका सुमिलित नहीं है यह हमको बताना है तो सही उत्तर हो जाएगा आपका कर्मा जो है वो आपका मत्रा यानि केस कोस्टन्स का दूसरा आपस्टन्स आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट कोस्टन और बहुत ही ज़्यादा इंपोटेंट कोस्टन कि लटमार होली उत्तर प्रदेस में कहां मनाई जाती है वरसाना में बरंदावन में मतरा में या गोकल में तो दोस्तो अगर हम बात करें लटमार होली की तो लेटमार होली जो है वो आपकी बरसाना में मनाई जाती है कहाँ पर दोस्तो बरसाना में यानि कि इस कोस्टन्स का पहला आपस्टन्स जो होगा बिलकुल करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट कोसन आपके सामने ये रहा कि हरीदास जैनती पिर्तिवर्स बनाई जाती है कहां पर ये हमको बताना है चार आफसेंस आपके सामने ये रहे मतरा में वराण सी में बरंदावन में या जहां सी में तो दोस्तों अगर हम बात करें हरीदास जैनती की तो हरीदास जैनती जो है वो आपकी पृतिवर्स कहां पर बनाई जाती है वे बनाई जाती है आपकी ब्रंदा बने में यानि कि इस कोसन का तीसरा ओफसन जो होगा बिलकुल करेक्ट हो जाएगा नेक्ष्ट कोसन आपके सामने ये रहा उत्तर प्रदेश सासन द्वारा किस वर्स तक के बच्चों को प्रात्मिक सिक्चा उपलब्द कराने में उच्छ प्रात्मिकता दी जा रही है उस वर्स की हमको संक्या बताना है पांच वर्स तक साथ वर्स तक बारा वर्स तक या चौ बूदा वर्स तक यहनि कि एस को संस का चौता ओप्संस आपका बिल्कुल करेक्ट होगा नेक्स्ट आपका कि उत्तर प्रदेश में विस्वारती पुरुषकर प्रतान किया जाता है हिंदी संस्तान दौरा हिंदुस्तान अकैडमी के दौरा संस्क्रिस संस्तान दौरा या उर जी छेत्र के उस बिस्विद्याले को चिंदि कीजिए जो उसके साफिक्स दिखाए गए इस्तान में सुमिलित नहीया कि कौन बिस्विद्याले जह नहीं जिस जæके गरडविस विद्द्धियाले लखनों में तो दोस्तों आपका जो सई उत्तर हो जाएगा वे क्या हो जाएगा वे हो जाएगा आपका मेती विद्धियाले नौइडा मे कries कोसन का दूसरों आपका बिलकुल करेक्ट नेक्स्ट कोस्तन है आपके केंद्रिय विश्विद्ध्यालो की संक्या कितनी है यह हमको बताना है पांच च्छे चार या तीन तो दोस्तो अगर हम बात करें उत्तर प्रदेस में केंद्रिय विश्विद्ध्यालो की संक्या की तो वह आपकी चार आप कई लोगों सोच रहे ह जो है वो आपके बिल्कुल इंक्लूड नहीं किया है अभी कारवरत हैं जैसे ही वो बनकर तयार हो जाएंगे तब जाके आप इस सूची में इंक्लूड कर सकते हैं अभी अगर आपके सामने ये कोस्टन आए तो आपको चार ही लगाना पड़ेगा नेक्स्ट है आपका और मो 1989 में उत्तर प्रदेश की जो दूसरी राज की अवासा है उर्दू उसको 1989 में सुहिकार किया गया नेक्स्ट कोस्टन आपका कि भारती अवासाओं की रक्षा वा बिकास हे तू हिंदुस्तान अकैडमी की इस्तापना कहां की गई ये हमको बताना है आगरा में वरानसी में लखनव में या इलाबाद में तो दोस्तो आपका जुसरी उत्तर हो जाएगा वे हो जाएगा आपका इलाबाद में भारती अवासाओं की रक्षा वा बिकास हे तू हिंदुस्तान अकैडमी की जो आपकी स्थापना है वो इलाबाद में की गई नेक्स्ट कोस्टन कारकरम की तो मिड़े मील कारकरम जो है वो प्रदेश में कब से स्टाड किया गया यह 1995 से स्थार्ड किया गया यानि कि इस कोस्टन का चौता ऑफसंस जो गो विल्कुल करेक्ट हो जाएगा तो दोस्तों यह थे आपके 20 मोश्ट इंप्रेंट कोस्टन जो कि मैंने आज की ज सामने इलाबाद उच नियाले का जो आपका गठन है यह इस्तापना जो है वो कब की गई है हमको बताना है 1947 में 1956 में 1965 में तो सही उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है तो दोस्तों फिलाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्ली अरी बताना है कि बताना है